मेहर बाबा की शिक्षा पंथ, हठधर्मिता, जाति व्यवस्था और धार्मिक समारोह और संस्कारों के प्रदर्शन को कोई महत्व नहीं देती है, बल्कि निम्नलिखित सात वास्तविकताओं की समझ को महत्व देती है। एकमात्र वास्तविक अस्तित्व एक और एकमात्र ईश्वर का है, जो प्रत्येक सीमित स्वयं में स्वयं है। एकमात्र वास्तविक प्रेम इस अनंत ईश्वर के लिए प्रेम है, जो अपने सत्य ईश्वर को देखने, जानने और एक होने की तीव्र लालसा जगाता है। एकमात्र वास्तविक बलिदान वह है जिसमें इस प्रेम के अनुसरण में शरीर, मन, स्थिति, कल्याण और यहाँ तक कि जीवन सभी चीजों का त्याग कर दिया जाता है। एकमात्र वास्तविक त्याग वह है जो सांसारिक कर्तव्यों के बीच भी सभी स्वार्थी विचारों और इच्छाओं को त्याग देता है। एकमात्र वास्तविक ज्ञान यह ज्ञान है कि भगवान अच्छे लोगों में और तथाकथित बुरे, संत और तथाकथित पापी में आंतरिक निवास करते हैं। इस ज्ञान की आवश्यकता है कि आप सभी को समान रूप से परिस्थितियों के मांग के अनुसार मदद करें। इनाम की उम्मीद के बिना और जब किसी विवाद में भाग लेने के लिए मजबूर किया जाता है तो बिना किसी शत्रुता या घृणा के कार्य करने के लिए। हर एक के लिए भाई या बहन की भावना के साथ दूसरों को खुश करने की कोशिश करना, मन, वचन या कर्म से किसी को हानि ना पहुंचाना, यहाँ तक कि उन्हें भी नहीं जो तुम्हें हानि पहुंचाते हैं। केवल वास्तविक नियंत्रण कम इच्छाओं में लुप्त होने से इंद्रियों का अनुशासन है, जो अकेले चरित्र की पूर्ण शुद्धता सुनिश्चित करता है। सच्चा समर्पण तो वही है जिसमें किसी भी विपरीत परिस्थिति से शांति भंग न हो और व्यक्ति हर प्रकार की कठिनाई के बीच परमेश्वर की इच्छा के अनुसार पूर्ण शांति के साथ त्यागपत्र देता है। अवतार मेहर बाबा की जय।